अस्सलामुअलैकुम। Galaxy of unani medicine में आप तमाम लोगों का खैर मकदम है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो कुल्लियात का टेस्ट हुआ था उसके रिगार्डिंग, ताकि आपको पता चले कि किसका आंसर करेक्ट कौन सा है और क्यों है। इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और आप याद रखिएगा, चूँकि अभी ये क्वेश्चन जो बनाया गया है वो इस हिसाब से इसको डिज़ाइन किया गया ताकि तमाम लोग पहले ये करें तो कुछ पता तो चले कि लोगों का लेवल क्या है। आप जो पढ़ रहे हैं उसमें पढ़ने के बाद आपने कितना हासिल किया, ये चीज़ सामने रख के अभी ये पेपर बनाया गया है। और वो लोग जिनके मार्क्स अच्छे आए या जो रैंकर्स हैं उनको बहुत बहुत मुबारक। लेकिन एक बात आप याद रखिएगा, ये सिर्फ कुल्लियात के कुछ टॉपिक, वो भी पूरे कुल्लियात से नहीं बल्कि उमूर तबिया के चार पांच टॉपिक को रखा गया था। आप उस टॉपिक के बेस पे आप ये नहीं कह सकते कि मेरी जो प्रिपरेशन है, मेरी जो तैयारी है वो किस हद तक है। ये तो अभी आपकी शुरुआत है, आपको जांचा जा रहा है, आपको परखा जा रहा है कि आपने जो शुरू किया है, आपने जो पढ़ रहे हैं इतने दिनों से, उसके रिगार्डिंग आपने कितना याद किया है और कितनी चीज़ें आपके जहन के अंदर है। जैसे जैसे टाइम पास होगा या जो नेक्स्ट जो आपका टेस्ट होगा, वो नेक्स्ट जो टेस्ट रहेगा आपका, उसमें जो क्वेश्चन होंगे वो धीरे धीरे टफ होते चले जाएंगे। तो ये अभी बिल्कुल शुरुआती था ताकि बेसिक चीज़ें आप कम अज़ कम ये जान जाएं कि क्या होता है, किस तरह से इसमें टेस्ट होता है। हो सकता है कि इसमें कुछ लोग कुछ लोगों की जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छी है, ये भी हो सकता है कि कुछ लोगों की प्रिपरेशन बिल्कुल लो लेवल पे हो। तो सबको सामने रख के अभी ये एक ये क्वेश्चन पेपर बनाया गया था। लेकिन नेक्स्ट जैसे जैसे क्वेश्चन आएगा तो वो थोड़ा सा टफ होता जाएगा। फिर जब सारे सब्जेक्ट को मिक्स करके चार चार या पांच पांच क्वेश्चन सब सब्जेक्ट का एक साथ रखा जाएगा तो उसमें क्वेश्चन की वैरायटी हो जाएगी। आपको तमाम सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ के आपको क्वेश्चन देना होगा। उसके बाद जो और आगे ये सिलसिला आपके एग्जाम तक यूं समझिए कि चलता रहेगा और उसमें क्वेश्चन की वैरायटी या क्वेश्चन की टाइप्स जो है दिन ब दिन क्या होगी, टफ होती चली जाएगी। और उसके बाद जो आपके रीजन और असर्शन टाइप का जो क्वेश्चन है वो भी आपको प्रैक्टिस किया जाएगा ताकि आप हर तरह के क्वेश्चन जो एग्जाम के अंदर आए उन तमाम क्वेश्चन को आप कर सकें।
ये तो अभी आपकी एक बस शुरुआत थी कि किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन आता है और क्या-क्या पॉइंट्स हैं। तो सिर्फ पॉइंट्स को बेस बना के ये तमाम क्वेश्चन आपको डिजाइन किए गए हैं। तो आइए हम एक-एक क्वेश्चन हम लोग कर करके इसमें देखते हैं कि किस क्वेश्चन का आंसर क्या है और क्यों है। सबसे पहले जो क्वेश्चन ये है आपका कि असबाब मादिया है, असबाब मादिया है। अब इसके अंदर जो ऑप्शन दिया गया आपका, पहला ऑप्शन है आपका मिजाज का, दूसरा ऑप्शन है आपका कोआ, तीसरा ऑप्शन आपका आजा और चौथा ऑप्शन आपका अफाल है। अब जाहिर है कि अब इसको किस तरह से आप जज करेंगे कि इसमें से कौन सा आंसर आपका सही है। पहली बात तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन में पता होना चाहिए कि असबाब मादिया कहते किसको हैं। अगर आपको यह बात पता चल जाए कि असबाब मादिया किसे कहते हैं तो आपका आंसर बिल्कुल आसान हो जाएगा। अगर आपने को यह याद है कि असबाब मादिया ऐसे असबाब को कहा जाता है जिनमें सेहत व मर्ज कायम होते हैं, और असबाब मादिया कौन कौन से हैं इसके अंदर आपके अरकान, अखलात, आजा और अरवाह। अब आपको ढूंढना है कि अरकान, अखलात, आजा और अरवाह में से यहां पर कोई ऑप्शन है या नहीं है। आप यहां देखें, ये मिजाज, कोआ और अफाल ये नहीं है। अब ये जो बचा आपका आजा, ये क्वेश्चन आपका करेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि आपको असबाब मादिया पता है कि असबाब मादिया कौन कौन से हैं, अरकान, अखलात, आजा और अरवाह। तो अरकान, अखलात, आजा और अरवाह में से अगर इसमें से एक मिल रहे हैं, दो मिल रहे हैं, तीन मिल रहे हैं या चारों हैं, तो उसमें से आप डिसाइड कर लेंगे। इसलिए इसका जो क्वेश्चन सही, इसका आंसर जो सही होगा वो आजा, यानी थर्ड नंबर जो क्वेश्चन होगा वो थर्ड क्वेश्चन आपका, थर्ड जो ऑप्शन होगा वो आपका सही होगा। नेक्स्ट जो है आपका तबीयत का नजरिया किसने दिया था? तो इसमें आप ऑप्शन में देखें, पहला ऑप्शन है सुकरात, दूसरा है बुकरात और तीसरा है अरस्तु और चौथा है जालिनूस। अगर आपको पहले से अगर ये पता हो कि बुकरात ने कुछ कंसेप्ट दिए थे, जिनमें एक कंसेप्ट था मवालिद सलासा का, दूसरा तबीयत का और तीसरा जो है अखलाक का नजरिया। तो ये नजरियात किसने दिए थे? बुकरात ने। तो इस तरीके से आप यहां पर आपको बुकरात का ऑप्शन ऑलरेडी मौजूद है यहां पर, तो उससे आप यहां पर पता चल जाएगा कि ऑप्शन कौन सा है। क्योंकि सुकरात का क्या है, medical साइंस में इसका बहुत बड़ा कोई रोल नहीं है वैसे।
अरस्तु के अंदर भी वैसा कुछ नहीं है, जालिनूस के अंदर है, लेकिन चूंकि जालिनूस ने ऐसा कोई नजरिया पेश नहीं किया है। तो यहां पर आपके तबीयत का नजरिया किसने दिया था, तो अब आपको पहले से याद होगा कि जो नजरियात हैं, जो कंसेप्ट हैं unani के, मवालिद सलासा का नजरिया, तबीयत का नजरिया और अखलाक का नजरिया, ये तमाम के तमाम किसने दिए थे? बुकरात ने दिया था। तो इसका जो आंसर सही होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन इसका सही होगा, बुकरात। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले गिरोह के नजदीक उंसुर वहीद कौन सा है? पहले गिरोह के नजदीक उंसुर वहीद कौन सा है? अगर आप इसके अंदर अगर ऑप्शन पर आप नजर डालें, उंसुर नार, उंसुर मां, उंसुर हवा और उंसुर बुखार। मैंने आपको एक टेक्निक बताई थी इसको याद करने के लिए कि बुखार मिट्टी से उठता है, आग पानी और हवा से बुझता है। तो यानी बुखार मिट्टी से उठता है, आग पानी और हवा से बुझता है। पहला गिरोह, दूसरा गिरोह, तीसरा गिरोह, चौथा गिरोह और पांचवा गिरोह। आपको पहले ही पता है कि फर्स्ट टू फाइव यानी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये तमाम के तमाम उंसुर वहीद के कायल थे, लेकिन इसने ऑप्शन में पूछा है पहले गिरोह के नजदीक उंसुर वहीद कौन था। अगर आपको ये याद है तो आप इससे आप फौरन अंदाजा लगा लेंगे, फौरन आपको याद हो जाएगा कि पहले गिरोह ने जो नजरिया पेश किया था वो बुखार का, दूसरे गिरोह ने मिट्टी का, तीसरे ने आग का, चौथे ने पानी का और पांचवें ने हवा का नजरिया दिया था। अब इसमें अगर आप देखें कि पहले गिरोह ने किसका दिया था, बुखार का नजरिया, तो यानी यहां पर कौन सा ऑप्शन होगा, फोर्थ ऑप्शन जो होगा ये आपका करेक्ट आंसर होगा कि पहले गिरोह के नजदीक जो उंसुर वहीद है वो बुखार है, जबकि उंसुर वहीद नार भी है, उंसुर वहीद माँ भी है और उंसुर वहीद हवा भी है, लेकिन आपको आंसर क्या देना है, पहले गिरोह के नजदीक उंसुर वहीद कौन सा है, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो बुखार होगा।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, रतूबत जौहरिया है। रतूबत जौहरिया है यानी इसमें जो ऑप्शन देखें, रतूबत उरूकिया, रतूबत लिम्फाविया, रतूबत गरीजिया और रतूबत बैजा। जब मैंने आपको पढ़ाया था अखलाक की तकसीम मसाकिन के एतबार से, वहां मैंने बताया था कि रतूबत उस्तुकुसिया पहली जो किस्म है, मैंने बताया इसके कई एक सिनोनिम्स हैं। रतूबत उस्तुकुसिया को क्या कहा जाता है? रतूबत जौहरिया भी कहा जाता है, रतूबत उंसुरिया भी कहा जाता है और रतूबत गरीजिया भी कहा जाता है। तो ये क्या है? सिनोनिम्स हैं। रतूबत उस्तुकुसिया, रतूबत जौहरिया, रतूबत उंसुरिया और रतूबत गरीजिया। यहां पर आपका दिया है कि रतूबत जौहरिया, यानी ये आपका ऑप्शन यहां पर, यहां क्वेश्चन में है। अब आपको ऑप्शन में ढूंढना होगा कि रतूबत उस्तुकुसिया, रतूबत उंसुरिया और रतूबत गरीजिया में से कोई चीज है या नहीं है। अगर आप देखें रतूबत ओरुकिया, ये दूसरी उसकी किस्म है। रतूबत लिम्फाविया, ये भी अलग एक किस्म है। रतूबत गरीजिया को ही रतूबत जौहरिया या रतूबत उस्तुकुसिया या रतूबत उंसुरिया कहा जाता है। तो यहां पर जो आपका ऑप्शन सही होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन सही होगा। रतूबत जौहरिया को रतूबत गरीजिया भी कहा जाता है, रतूबत उंसुरिया भी कहा जाता है और रतूबत उस्तुकुसिया भी कहा जाता है। नेक्स्ट आपका है, सेहत के लिहाज से सबसे बेहतरीन मौसम कौन सा है? सेहत के लिहाज से सबसे बेहतरीन मौसम कौन सा है? तो यहां पर दिया है मौसम के लिहाज से मौसम खरीफ, मौसम सता, मौसम सैफ और मौसम रबी। तो चूंकि मौसम रबी का जो मिजाज है मोतदिल होता है और सेहत के एतबार से मौसम रबी सबसे बेहतरीन मौसम कहा जाता है। सेहत के एतबार से जब आप मिजाज का टॉपिक पढ़ रहे थे तो वहां पर मिजाज फसूल में मैंने बताया था आपको कि मौसम के लिहाज से सबसे बेहतरीन मौसम मौसम रबी है और मौसम के लिहाज से सबसे बदतरीन मौसम मौसम खरीफ है। यानी इस मौसम में बीमारियां कम होती हैं और मौसम खरीफ के अंदर बीमारियां बहुत ज्यादा होती हैं। तो मौसम के सेहत के लिहाज से जो सबसे बेहतर मौसम है वो मौसम रबी है। तो इसका जो आंसर होगा आपका वो फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
उसके बाद है आपका मसाकिन के एतबार से अखलात की कितनी किस्में हैं। तो पहले ही मैंने आपको जो अखलात के टॉपिक में बताया था कि अबू सहल मसीही ने मसाकिन के एतबार से अखलात की तीन किस्में बयान की हैं। कौन कौन सी? रतुबत उस्तुकुसिया, रतुबत उरूकिया और रतुबत तजावीफ व बैनुल खलैया। तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन आपका करेक्ट होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा कि मसाकिन के एतबार से अखलात की तीन किस्में होती हैं। कौन कौन सी? रतुबत उस्तुकुसिया, रतुबत उरूकिया और रतुबत तजावीफ या बैनुल खलैयात। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो सेकंड आंसर करेक्ट है आपका, जो कि तीन है। नेक्स्ट है कि अल्लामा नफीस ने खून की बू को शामिल किया है खशूनत में, मलासत में, अफूनत में, रुतूबत में। खशूनत कहते हैं खुरदुरापन, क्योंकि खून की स्मेल से ये रिलेटेड है, तो खुरदुरापन का स्मेल से कोई भी रिलेशन नहीं है, तो इसलिए ये आंसर तो नहीं होना है। मलासत कहते हैं चिकनापन, तो बू की बू से चिकनेपन का कोई भी रिलेशन नहीं है। इसी तरह से रतूबत, खून तो रतूबत तो है लेकिन बू के साथ उसका कोई रिलेशन नहीं है। और अल्लामा नफीस ने चूंकि बू क्या है, तबई जो खून है, तबई खून के अंदर किसी भी तरह की स्मेल पाई नहीं जाती है। चूंकि अल्लामा नफीस ने कहा कि खून के अंदर बू का पाया जाना स्मेल की अलामत है। खून के अंदर बू का पाया जाना किसकी अलामत है? अफूनत की अलामत है। इसलिए इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका अफूनत। ठीक है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो है मसीही के नजदीक बलगम का मिजाज कैसा है। आपने बलगम का मिजाज पढ़ा होगा, तो बलगम के मिजाज के सिलसिले में अतिब्बा के अंदर इख्तिलाफ पाया जाता है। नॉर्मली बलगम का मिजाज कैसा है? बारिद रतब होता है, जबकि मसीही ने बलगम का मिजाज हार रतब लिखा है।
तो चूंकि यहां पर पूछा गया कि मसीही के नजदीक बलगम का मिजाज कैसा है, तो मसीही के नजदीक बलगम का मिजाज हार रतब होता है। चूंकि जो आपके एग्जाम के अंदर चीजें पूछी जाती हैं, खास तौर से वो चीज पूछी जाती है जो एक्सेप्शन में हो, तो चूंकि बलगम के मिजाज के ताल्लुक से अतिब्बा के अंदर इख्तिलाफ पाया जा रहा है, तो यहां पर चूंकि किसके नजदीक पूछा गया है, मसीही के नजदीक बलगम का मिजाज कैसा है, तो मसीही ने बलगम के मिजाज को हार रतब लिखा है। तो इस क्वेश्चन के अंदर जो आपका आंसर होगा वो आपका फोर्थ ऑप्शन ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट है आपका सरीरा कहा जाता है, सरीरा कहा जाता है। जब आपने खिलते सफरा पढ़ा होगा तो वहां मैंने आपको बताया था कि सरीरा और जहीरा, सरीरा और जहीरा यानी अखलात का वो हिस्सा जो खून के साथ शामिल हो जाता है उसको क्या कहते हैं, सरीरा कहते हैं। और अखलात का वो हिस्सा जो मरारा से आमा तक को जाता है उसको जहीरा कहा जाता है। तो यहां पे क्वेश्चन पूछा गया है सरीरा, तो इसमें कौन सा होगा, वो सफरा जो खून के साथ शामिल हो जाता है। तो इसका जो आंसर करेक्ट होगा, क्योंकि वो सफरा जो आमा को जाता है ये तो क्या कहलाएगा, जहीरा कहलाएगा। और वो सफरा जो बॉल के साथ शामिल होता है वो तो यूरिन के कलर को क्या कर देता है, येलो कर देता है, या जो मरारा में जाता है। तो अगर आपको बेसिक चीज याद है कि वो सफरा जो खून के साथ शामिल होता है उसको सरीरा कहा कहते हैं, और वो सफरा जो आमा को जाता है उसको जहीरा कहा जाता है। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया वो क्या पूछा गया, सरीरा। तो इसका जो आपका आंसर करेक्ट होगा वो फर्स्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि वो सफरा जो खून के साथ शामिल होता है उसको सरीरा कहा जाता है। नेक्स्ट है मिर्रा सौदा। मिर्रा सौदा अगर आपको याद होगा, सौदा की, सौदा गैर तबई की अकसाम, सौदा गैर तबई की अकसाम। तो सौदा गैर तबई की अकसाम में आपने पढ़ा होगा कि सौदा गैर तबई की चार किस्में हैं। कौन कौन सी? सौदाए दमवी, सौदाए बलगमी, सौदाए सफरावी और सौदाए सौदावी। सौदाए सफरावी को मिर्रा सौदा कहा जाता है।
सौदाए सफरावी को मेर्रा सौदा कहा जाता है। तो यहां पर आपसे पूछा गया मेर्रा सौदा, और यहां पर आपको ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा कि सौदाए सफरावी यहां पर ऑप्शन मौजूद है या नहीं है। तो यहां पर आपको सेकंड ऑप्शन आपका मौजूद है। तो ये तो सफरा की किस्म है, ये भी सफरा की किस्म है, ये दोनों किसकी किस्म है? सौदा की गैर तबई की अकसाम में से हैं। तो मिर्रा सौदा, मिर्रा सौदा जो है वो सौदाए सफरावी कहलाता है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सेकंड वाला आपका ऑप्शन वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका कि मसीही के नजदीक आज़ाए मुफरिदा अपनी तौलीद के एतबार से हैं। जब आप आज़ाए मुफरिदा पढ़ रहे थे तो वहां आपने पढ़ा था आज़ाए मुफरिदा की तौलीद, तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि आज़ाए मुफरिदा जो अपनी तौलीद के एतबार से, यानी दो गिरोह थे, पहला गिरोह जिसके अंदर अबू सहल मसीही शामिल हैं और दूसरा गिरोह जिनके नजदीक अल्लामा करशी शामिल हैं, अल्लामा नफीस शामिल हैं। तो पहले गिरोह के नजदीक तमाम आज़ाए मुफरिदा आज़ाए असलिया हैं, जबकि दूसरे गिरोह के नजदीक जिसमें अल्लामा नफीस भी शामिल थे उनके नजदीक आज़ाए मुफरिदा अपनी तौलीद के एतबार से दो किस्म के हैं, एक को आज़ाए असलिया कहा जाता है और दूसरे को आज़ाए दमविया कहा जाता है। यहां पूछ रहा है कि मसीही के नजदीक यानी पहले गिरोह के नजदीक आज़ाए मुफरिदा अपनी तौलीद के एतबार से कितने किस्म के हैं। चूंकि पहले गिरोह का मानना है कि तमाम आज़ाए मुफरिदा की पैदाइश इब्तिदाई तौर पर माद्दा मनविया से बनती है, फिर उसकी परवरिश औरत के उस खून से बनती है जो आम दिनों में हैज़ की सूरत में खारिज होता है। तो चूंकि मसीही ने कहा क्या कहा कि ये जो किससे बनते हैं, माद्दा मनविया से बनते हैं, तो पहला गिरोह कह रहा है कि तमाम आज़ाए मुफरिदा किससे बन रहे हैं, माद्दा मनविया से बन रहे हैं। तो लिहाजा पहले गिरोह के नजदीक आज़ाए मुफरिदा अपनी तौलीद के एतबार से सिर्फ एक किस्म के हैं। तो इसमें जो आपका आंसर करेक्ट होगा वो फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगर यही मसीही के बजाय अल्लामा नफीस कर देता या दूसरे गिरोह के नजदीक, तो यहां पर ऑप्शन आपका बदल जाता, फिर सेकंड आपका करेक्ट आंसर हो जाता। तो चूंकि यहां पूछा गया है मसीही के नजदीक या पहले गिरोह के नजदीक, तो मसीही के नजदीक या पहले गिरोह के नजदीक आज़ाए मुफरिदा अपनी तौलीद के एतबार से सिर्फ एक किस्म के होते हैं।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, वो अशिया जिनमें सेहत मर्ज कायम होते हैं, वो अशिया जिनमें सेहत मर्ज कायम होते हैं, ऐसी चीज को क्या कहा जाता है? असबाबे मादिया। वो अशिया जिनमें सेहत मर्ज कायम होते हैं, ऐसे असबाब को क्या कहा जाता है? असबाब मादिया कहा जाता है। और असबाब मादिया कौन कौन से हैं? अरकान, अखलाक, आज़ा और अरवा क्या है? असबाब मादिया हैं। तो यहां पूछ रहा है कि वो अशिया जिनमें सेहत मर्ज कायम होते हैं, तो वो असबाब वो किसके अंदर आते हैं? वो अस, वो अशिया वो असबाब मादिया के अंदर आते हैं। जबकि असबाब वासिला क्या है? असबाब वासिला जो है वो किसके अंदर है? ये तो असबाब सेहत मर्ज में से है, और असबाब साबिका ये भी असबाब सेहत मर्ज में से है। असबाब ज़रूरिया जो है ये असबाब बदन इंसान से है, लेकिन ये असबाब फ़ाइलिया की अकसाम में से है, जिसमें असबाब सित्ता ज़रूरिया और असबाब गैर ज़रूरिया इसके अंदर शामिल हैं। तो यहाँ पर है कि वो अशिया जिनमें सेहत व मर्ज कायम होते हैं वो कौन से हैं? असबाब मादिया। तो इस क्वेश्चन के अंदर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा। इस क्वेश्चन में देखिए कि जब अजसाम ज़िद्दिया को यानी एंटीबॉडी को किसी इंसान या जानवर में तैयार करके किसी दूसरे शख्स में मनात यानी इम्यूनिटी पैदा करने के लिए दाखिल किया जाए तो उसको कहते हैं। आपने इम्यूनिटी या मनात का जब टॉपिक पढ़ा होगा तो उसमें बताया था कि मनात दो तरह की होती है, एक को हम कहते हैं कुदरती मनात और दूसरे को कहते हैं हम कौन सी मनात? इक्तिसाबी मनात, यानी नेचुरल इम्यूनिटी और आपके एक्वायर्ड इम्यूनिटी। नेचुरल इम्यूनिटी में क्या होता है कि जो डिफेंस मैकेनिज्म है बॉडी का, या कुदरती तौर पर जो मनात, कुदरती तौर पर जो इम्यूनिटी हमारे जिस्म के अंदर पाई जाती है उसको हम क्या कहते हैं? कुदरती मनात कहते हैं। दूसरी इम्यूनिटी है कि जब जरासीम या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई भी पैथोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म जब हमारे बॉडी के अंदर इंटर करते हैं तो उनके इंटर करने के बाद हमारे बॉडी के अंदर इम्यूनिटी डेवलप होती है, जिसको हम कहते हैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी। ये जो एक्वायर्ड इम्यूनिटी है ये भी दो तरह की है। एक क्या है आपके एक्टिव इम्यूनिटी और एक है पैसिव इम्यूनिटी। एक्टिव इम्यूनिटी उसको कहते हैं कि जब बॉडी खुद एंटीबॉडी खुद बनाए, तो ऐसी इम्यूनिटी को हम कहेंगे एक्टिव इम्यूनिटी या मनाते फाइला कहेंगे। और जब एंटीबॉडी को, यानी बनी बनाई एंटीबॉडी को अगर हम जिस्म के अंदर दाखिल करें तो वो क्या कहलाएगा? मनाते मुनफाइला कहलाएगा। तो यहां पर क्या है कि जब अजसाम ज़िद्दिया यानी एंटीबॉडी को किसी इंसान या जानवर में तैयार करके, यानी प्रिपेयर्ड एंटीबॉडी को हम क्या कर रहे हैं, किसी दूसरे शख्स में इम्यूनिटी पैदा करने के लिए दाखिल किया जाए, तो इसे कहते हैं मनाते मुनफाइला। तो जो आपका सेकंड ऑप्शन होगा ये आपका आंसर आपका सही होगा, मनाते मुनफाइला। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो बनी बनाई जो एंटीबॉडी हैं वो किसी इंसान या जानवर में तैयार करके क्या किया जाता है, किसी दूसरे शख्स में इम्यूनिटी पैदा करने के लिए दाखिल किया जाता है। तो ऐसी इम्यूनिटी को हम कहते हैं मनाते मुनफैला या पैसिव इम्यूनिटी कहते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि असहाब खलीत के नजदीक अनासिर की तादाद कितनी है। तो आपको पता है कि असहाब खलीत उन लोगों को कहा जाता है जिन्होंने कहा कि अनासिर क्या है, आपस में मिली जुली हालत में पाए जाते हैं, इसलिए जो चौदहवां गिरोह है उन्हीं को असहाब खलीत का नज़रिया भी कहा जाता है और साथ ही साथ उसको लामहदूद अनासिर का नज़रिया भी कहा जाता है। तो असहाब खलीत के नज़दीक जो अनासिर की तादाद है वो लामहदूद है। असहाब खलीत के नज़दीक अनासिर की तादाद कितनी है? लामहदूद है, यानी किसी खास नंबर पर अनासिर की तादाद खत्म नहीं है। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है मुंदरजा ज़ैल में से कैफियत फ़ाइला कौन सी हैं। आपने जब अखलाक का जब आपने अरकान का टॉपिक पढ़ रहे थे, अरकान अरबा, वहीं पर आपने पढ़ा होगा कैफियत अरबा कि इस यूनिवर्स के अंदर चार तरह की कैफियतें पाई जाती हैं, हरारत, बरूदत, रतूबत और यबूसत। इन चारों को एक साथ हम एक लफ्ज में क्या कहते हैं, कैफियत अरबा कहते हैं। और इनमें से हरारत और बरूदत कैफियत फ़ाइला हैं, रतूबत और यबूसत क्या है, कैफियत मुनफ़ाइला हैं। जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या था, कैफियत फ़ाइला।
अब कैफियत फ़ाइला में कौन कौन से हैं? हरारत और बरूदत दोनों कैफियत फ़ाइला में से हैं। तो यहां पर जो पहला ऑप्शन है हरारत, ये भी कैफियत फ़ाइला है, बरूदत ये भी कैफियत फ़ाइला है। तो यहां पर जो तीसरा ऑप्शन है दोनों, यानी हरारत और बरूदत क्या है, दोनों कैफियत फ़ाइला में से हैं। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो ना तो पहला होगा और ना ही दूसरा, बल्कि आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो तीसरा होगा, क्योंकि हरारत और बरूदत दोनों क्या है, कैफियत फ़ाइला में से हैं। तो आपका इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड वाला आपका आंसर होगा। शेख के नजदीक शहम का मिजाज कैसा है? शेख के नजदीक शहम का मिजाज कैसा है? तो शेख ने बलगम शहम को क्या लिखा है? हार लिखा है। वैसे शहम का मिजाज कैसा होता है? बारिद रतब होता है। लेकिन शेख ने का क्या कहा कि शहम का जो मिजाज है हार है। क्यों? उसके पीछे उन्होंने लॉजिक दिया था कि जिस तरीके से, क्योंकि ये एनर्जी क्या है, ज्यादा पैदा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और बहरहाल तो अल्लामा नफीस ने भी इस सिलसिले में कहा था कि जिस तरह से जो तिनके हैं, यानी जो घास फूस के जो तिनके हैं, इनको आग में डालने से आग क्या होती है, भड़क उठती है, जबकि उनका मिजाज कैसा है, बारिद रतब है। तो उन्होंने दिया था कि जिस तरह से उसके डालने से आग भड़क उठी उठती है, इसी तरह शहम के अंदर दोहनी अज्जा ज्यादा पाए जाते हैं, जिसकी वजह से हरारत ज्यादा पैदा होती है। इसलिए शेख ने कहा कि शहम का मिजाज कैसा है, बारिद है। अगर ये क्वेश्चन सिर्फ ऐसे आता कि शहम का मिजाज कैसा है, तो फिर आपका जो आंसर होता वो आपका आंसर बदल जाता। क्यों? क्योंकि शहम का मिजाज कैसा होता है, बारिद होता है। चूंकि यहां पर किसके नजदीक है, शेख के नजदीक शहम का मिजाज कैसा है, तो शेख के नजदीक शहम का मिजाज हार होता है। उसके बाद है रतूबत सानिया की कितनी किस्में हैं। आपने जो पढ़ा होगा अखलात की जब तकसीम पढ़ा था तो वहां पर शेख ने अखलात को ऊला और सानिया के एतबार से दो हिस्सों में तकसीम किया था। और रतुबत सानिया की चार किस्में कौन कौन सी? रतुबत महसूरा, रतुबत तल्लिया, रतुबत करीबा व इनकाद और रतुबत मनविया। ठीक है, तो रतुबत सानिया की कितनी किस्में हैं? चार किस्में हैं। कौन कौन सी? रतुबत महसूरा, रतुबत तल्लिया, रतुबत करीबा ब इनकाद और रतुबत मनविया। तो रतुबत सानिया की कितनी किस्में? चार किस्में हैं। तो इसमें जो आपका आंसर आपका जो सही होगा वो होगा फोर्थ ऑप्शन आपका ये सही होगा। उसके बाद है आपका रुआफ है। रुआफ कहते हैं एपिस्टैक्सिस को, ठीक है। तो उसमें क्या है आपके कि ये किस अखलात की वजह से, जब मैं अखलात बता पढ़ा रहा था आपको तो मैंने चार चार पांच पांच ऐसे नाम बताए थे। उसके अलावा जब आप मुआलजात पढ़ेंगे तो मुआलजात के अंदर जो बलगमी अमराज, दमवी अमराज, सफरावी अमराज, वो तमाम चीज़ें आप पढ़ेंगे। तो यहाँ पर चूंकि ये रुआफ दो तीन जगह के जो टेस्ट हैं वहां पर ये रुआफ आ चुका है। तो रुआफ है क्या है, कैसा है? ये दमवी मर्ज के अंदर शामिल है। रुआफ क्या है? दमवी अमराज के अंदर शामिल है। तो रुआफ एक दमवी मर्ज है। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका सेकंड होगा। नेक्स्ट है आपका जो क्वेश्चन है वो है सफरा मुहैया। आपने सफरा गैर तबई की अकसाम में पढ़ा होगा कि सफरा गैर तबई की चार किस्में हैं। सफरा मुहैया, उसके बाद है मिर्रा सफरा, सफरा मोहतरका और सफरा कुर्रासी व जंजारी। अगर सफरा के साथ गलीज बलगम शामिल हो जाए तो उसको हम कहते हैं सफरा मुहैया। अगर रकीक बलगम शामिल हो तो उसको कहते हैं मिर्रा सफरा। उसके अंदर एहतराक पैदा हो जाए तो उसको हम कहते हैं सफरा मोहतरका। तो यहां पर जो आपका क्वेश्चन है वो है सफरा मुहैया।
सफरा मुहैया वो सफरा है जिसके साथ गलीज बलगम शामिल हो। सफरा मुहैया वो सफरा है जिसके साथ गलीज बलगम शामिल हो, तो ऐसे सफरा को सफरा मुहैया कहा जाता है। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन होगा। उसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन के आज़ाए बसीता हैं, आज़ाए बसीता होते हैं। यहां पे एक क्वेश्चन आया है गैर फजलिया की चार टाइप, चूंकि रतुबत सानिया की दो किस्में हैं, रतुबत फजलिया और रतुबत गैर फजलिया। यहां पर जो रतुबत से चूंकि जो फजला है उसको काउंट यहां पर नहीं किया गया है, तो आमतौर से जो क्वेश्चन आया है, इससे पहले भी एक जगह क्वेश्चन ये आ चुका है कि रतुबत सानिया की कितनी किस्में हैं, तो उन्होंने उसको रतुबत फजलिया को उसके अंदर शामिल नहीं किया है, बल्कि सिर्फ जो रतुबत गैर फजलिया हैं उसी रतुबत गैर फजलिया को उसके अंदर शामिल किया गया है। ठीक है, तो यहां पर जो क्वेश्चन था उसका करेक्ट आंसर फोर ही होगा। आप उसमें उसकी दो किस्में रतुबत फजलिया और रतुबत गैर फजलिया से आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। ठीक है, ये जो आपका क्वेश्चन है कि आज़ाए बसीता होते हैं, चूंकि ये क्या है, आज़ाए मुफरदा का सिनोनिम्स है आज़ाए बसीता, तो आज़ाए मुफरदा को आज़ाए बसीता भी कहा जाता है और आज़ाए मुतशाबिहतुल अज्जा भी कहा जाता है। आज़ाए बसीता को, ठीक है, आज़ाए बसीता को आज़ाए मुफरदा भी कहा जाता है और आज़ाए मुतशाबिहतुल अज्जा भी कहा जाता है। तो चूंकि आज़ाए मुफरदा कितने हैं, दस हैं, तो यहां पर पूछने का मकसद क्या था, आज़ाए मुफरदा ही था। यहां पर पूछने का मकसद क्या था, आज़ाए बसीता मीन्स आज़ाए मुफरदा। तो आज़ाए मुफरदा जो होंगे वो कितने होंगे, दस होते हैं। तो यहां पर जो आपका आंसर करेक्ट होगा वो आपका लास्ट वाला सही होगा। तो फोर्थ इसमें जो आपका आंसर होगा ये फोर्थ आंसर आपका सही होगा।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, बुकरात के नजदीक उज़्वे रईस है। आपने जब आज़ाए मुरक्कबा पढ़ा होगा रियासत के एतबार से, तो वहां पर आपको बुकरात का और अरस्तु का दो नजरिया मिला होगा। एक तो पहला था बुकरात का कि बुकरात के नजदीक तमाम आज़ाए इंसानी में उज़्वे रईस दिमाग है और अरस्तु के नजदीक तमाम आज़ाए इंसानी में उज़्वे रईस कल्ब है। तो चूंकि ये पूछा गया है किसका, बुकरात का पूछा गया है, तो बुकरात के नजदीक तमाम आज़ाए इंसानी में उज़्वे रईस क्या है, दिमाग है। तो यहां पर जो आपका आंसर सही होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन सही होगा कि बुकरात के नजदीक उज़्वे रईस कौन है, दिमाग है। शख्सी बका के लिहाज से कुव्वतें कितनी होती हैं? बकाए शख्सी के लिहाज से कुव्वतें कितनी होती हैं? आपने कुआ की अकसाम में पढ़ा कि बकाए जिन्स के लिहाज से कुआ की किस्में और बकाए नौ के लिहाज से कुआ की किस्में। तो जो बकाए जिन्स है उसी को बकाए शख्सी भी कहा जाता है। बकाए जिन्स को भी, बकाए जिन्स को ही बकाए शख्सी कहा जाता है। तो बकाए शख्सी के लिहाज से कुआ की तीन किस्में हैं। तो यहां पर जो आपका आंसर होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन ये सही होगा कि बकाए शख्सी के लिहाज से कुआ की तीन किस्में हैं। नेक्स्ट है आपका असबाब सूर्या है। असबाब सूर्या है, तो असबाब सूर्या में अगर आपको याद होगा कि असबाब सूर्या कौन कौन से हैं, तो मिजाज, कुआ और तरकीब क्या है, असबाब सूर्या हैं। मिजाज, कुआ और तरकीब क्या है, असबाब सूर्या हैं। तो यहां ऑप्शन में क्या है, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा या ये नहीं होगा, सिर्फ एक जो बचा है मिजाज, कुआ और तरकीब में से ये। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन सही होगा, क्योंकि असबाब सूर्या के अंदर क्या क्या चीजें शामिल हैं आपके मिजाज, कुआ और तरकीब। तो इसमें से जो ऑप्शन है सिर्फ मिजाज का है, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका सेकंड होगा। ठीक है।
24, वो असबाब जो बिला वास्ता जिस्म में नई हालत पैदा करते हैं, वो असबाब जो बिला वास्ता जिस्म के अंदर नई हालत पैदा करते हैं। अगर आप असबाब बादिया में, अगर आपको पता होगा कि असबाब बादिया क्या है, गैर बदनी असबाब हैं जो कभी बिल वास्ता और कभी बिला वास्ता जिस्म के अंदर नई हालत पैदा करते हैं। तो आपका ये भी आंसर, ये आंसर सही है। दूसरा है असबाब वासिला। असबाब वासिला ये वो अस, ये वो बदनी असबाब हैं जो हमेशा बिला वास्ता जिस्म के अंदर नई हालत पैदा करते हैं। असबाब बादिया कभी बिल वास्ता और कभी बिला वास्ता जिस्म के अंदर नई हालत पैदा करते हैं, और असबाब वासिला जो है ये हमेशा जिस्म के अंदर बिला वास्ता नई हालत पैदा करते हैं। तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका थर्ड, यानी दोनों का, यानी असबाब बादिया भी ये जिस्म के अंदर बिला वास्ता नई हालत पैदा करते हैं और असबाब वासिला भी जिस्म के अंदर नई हालत पैदा करते हैं। तो ये बिला वास्ता के लिए असबाब बादिया भी बिला वास्ता असर करता है कभी, और असबाब वासिला तो हमेशा बिला वास्ता जिस्म के अंदर नई हालत पैदा करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड वाला आंसर आपका करेक्ट होगा। कुदरती मनात पैदा होती है, यानी नेचुरल इम्यूनिटी पैदा होती है जरासीम के जिस्म में दाखिल होने के बाद। जरासीम का जिस्म में दाखिल होना जरूरी नहीं है, दोनों कोई नहीं। अगर आप मनात का, अगर आपने पढ़ा होगा टॉपिक जब, तो उस मनात में मैंने बताया था कि मनात दो तरह की होती है, एक को हम कहते हैं कुदरती मनात और एक को हम कहते हैं जो इक्तिसाबी मनात, यानी नेचुरल इम्यूनिटी और एक्वायर्ड इम्यूनिटी। नेचुरल इम्यूनिटी ऐसी इम्यूनिटी को कहा जाता है जो कुदरती तौर पर हमारे जिस्म के अंदर पैदा होती है और इसके पैदा होने के लिए जरासीम का जिस्म में दाखिल होना ज़रूरी नहीं है। तो कुदरती मनात और जब जरासीम के जिस्म में दाखिल होने के बाद जो इम्यूनिटी पैदा होती है उस इम्यूनिटी को हम कहते हैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो यहां पर जो आपसे पूछ रहा है कुदरती मनात, तो कुदरती मनात पैदा होने के लिए जरासीम का जिस्म में दाखिल होना जरूरी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ये इम्यूनिटी कुदरती तौर पर हमारे जिस्म के अंदर पाई जाती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका फर्स्ट जो ऑप्शन होगा वो करेक्ट होगा।
नेक्स्ट है, पानी का नजरिया किसने दिया था? तो थैलस ने पानी का नजरिया दिया था, एनाक्सीमंस ने हवा का नजरिया दिया था, हरकलीतस ने आग का नजरिया दिया था और फरिकदूस ने आपका मिट्टी का नजरिया दिया था। तो पानी का नजरिया दिया था आपके थैलस ने। तो इसका जो आंसर आपका सही होगा वो कौन सा होगा? आपका पहला को जो ऑप्शन है वो सही होगा कि पानी का नजरिया थैलस ने दिया था। अनासिर इंसानिया कितने हैं? अनासिर इंसानिया कितने हैं? जब आप अरकान का टॉपिक पढ़ रहे थे तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि वो अनासिर जो इंसानी जिस्म को बनाने में काबिल लिहाज मिकदार में हिस्सा लेते हैं, ऐसे अनासिर को अनासिर इंसानिया कहा जाता है। और वहां पर मैंने बताया था कि अनासिर इंसानिया या तो सोलह हैं या तो उन्नीस हैं। अगर इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पर ये आठ, बारह, सोलह और बीस, तो यहाँ पर सिर्फ सोलह का ऑप्शन है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा आपका वो थर्ड जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आंसर होगा कि अनासिर इंसानिया कितने होते हैं? सोलह होते हैं। उसके बाद है सिन्ने नमू के दर्जात होते हैं, यानी सिन्ने नमू के कितने दर्जात हैं? तो सिन्ने नमू के पांच दर्जात हैं। कौन कौन से? सिन्ने तफूलत, सिन्ने सबा, सिन्ने तरारो, सिन्ने रिहाक और सिन्ने फतह। तो सिन्ने नमू के पांच दर्जात होते हैं। तो इसमें जो आपका आंसर होगा वो आपका सेकंड आंसर जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। मिजाज मोतदिल की कुल कितनी किस्में हैं? मिजाज मोतदिल की कुल कितनी किस्में हैं? तो मिजाज मोतदिल की कुल नौ किस्में हैं। आठ मिजाज मोतदिल तिब्बी की और एक मिजाज मोतदिल हकीकी की। तो मिजाज मोतदिल की कुल नौ किस्में हैं। तो इसमें जो आपका आंसर सही होगा वो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
ये आपका सफरा का रंग कैसा होता है? आपने सफरा पढ़ा होगा तो वहां पर आपने पढ़ा होगा कि ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन स्किप हुआ है। हाँ, रतूबते ऊला कहते हैं, रतूबते ऊला कहते हैं। आपने जब उसका नजरिया पढ़ा होगा अखलात की तकसीम में, शेखुर रईस बू अली सीना ने अखलात को ऊला और सानिया दो हिस्सों में तकसीम किया है। पहली रतूबत क्या है? रतूबत ऊला, यानी वो जो ग़िज़ा के इस्तिहाला के बाद पैदा होती है और कहाँ पहुंच जाती है? आपके उरूक के अंदर पहुंच जाती है, उसको हम क्या कहते हैं? रतूबत ऊला कहते हैं। और रतूबत ऊला से मुराद अखलात अरबा से होता है। रतूबत ऊला से मुराद अखलात अरबा से होता है। ये एक क्वेश्चन उसमें उन्होंने पूछा है कि अनासिर इंसानिया सोलह हैं, इसका रेफरेंस क्या है। यूनानी किताबों के अंदर जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर अनासिर इंसानिया, आप मबादियात तिब आप पढ़ेंगे तो वहां पर दिया होगा कि आपको अनासिर की तादाद, अनासिर इंसानिया की तादाद के ताल्लुक से वहां पर दिया होगा कि अनासिर इंसानिया या तो सोलह हैं या तो उन्नीस है। ठीक है, तो यहां पर रतूबत ऊला से मुराद क्या है? अखलात अरबा से है। और यहां पर जो आपका ऑप्शन सही होगा वो आपका फोर्थ ऑप्शन होगा, क्योंकि रतूबत ये जितनी भी रतूबतें ये क्या है? रतूबत फुजलिया के अंदर शामिल है और ये रतूबत ऊला क्या है? अखलात हैं। तो यहां पर चूंकि रतूबत ऊला पूछा गया है तो रतूबत ऊला कौन से हैं? अखलात अरबा को ही रतूबत ऊला कहा जाता है। उसके बाद है कि मिजाज मोतदिल की कुल कितनी किस्में हैं? तो मिजाज मोतदिल की कुल नौ किस्में हैं, आठ मिजाज मोतदिल तिब्बी की और एक मिजाज मोतदिल हकीकी की।
नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है सफरा का रंग होता है। सफरा का रंग अगर आपने खिलते सफरा पढ़ा होगा तो वहां पर सफरा के रंग के ताल्लुक से मिला होगा कि सफरा का रंग कैसा होता है, जर्द सुर्खी माइल या जाफरान के मानिंद, या उसी को टेक्निकल टर्म में कहते हैं अहमर नासे। क्या कहा जाता है? अहमर नासे। तो सफरा का कलर अहमर नासे या उसी को कहते हैं हम जर्द सुर्खी माइल या जाफरान के मानिंद। तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो सभी, यानी फोर्थ जो ऑप्शन है ये फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट होगा कि सफरा का रंग होता है कैसा, अहमर नासे या उसी को जर्द सुर्खी माइल या उसी को जाफरान के मानिंद कहा जाता है। मजूसी के नजदीक आज़ाए मुफरदा है। अगर आप देखें इसके अंदर तो आज़ाए मुफरदा के ताल्लुक से मसीही ने क्या कहा या मजूसी ने क्या कहा, तो जो आज़ाए जमहूर अतिब्बा के नज़दीक आज़ाए मुफरदा दस हैं, लेकिन मसीही और मजूसी मजूसी ने तीन और आज़ा को आज़ाए मुफरदा के अंदर शामिल किया है। पहला है आपके बाल, दूसरा जो है आपके मुख, और तीसरा जो है आपका नाखून। तो अगर इसमें अगर आप देखें दांत ये नहीं, जिल्द ये भी नहीं है इसमें से, जब दो नहीं है तो तीसरा भी सभी वाला भी ऑप्शन नहीं होगा, इसलिए ये तीसरा जो आपका ऑप्शन है बाल, यानी मुख, जुफ्र और शार को आज़ाए मुफरदा के अंदर शामिल किया है। तो मजू मजूसी के नज़दीक जो आज़ाए मुफरदा है इनमें से वो बाल यानी शार है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड वाला होगा। उसके बाद है तहब्बुज है। तहब्बुज यानी स्वेलिंग या आंखों की भरभराहट खास तौर से। तो अगर आप देखें तो ये वर्मे माई, वर्मे रीही, वर्मे बलगमी और वर्मे सौदावी। मैंने वहीं पर आपको बताया था कि उसूल तिब के अंदर ये वर्मे बलगमी के अंदर दिया हुआ है, लेकिन अगर आप कदीम उल्मुल अमराज सैयद ज़िल्लुर रहमान साहब की वहाँ पढ़ेंगे तो तहब्बुज को उन्होंने वर्मे रीही के अंदर शामिल किया है। और जो एन आई यू एम बेंगलोर के अंदर जब क्वेश्चन ये आया था तो वहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो वर्मे रीही दिया हुआ है। तो लिहाजा तहब्बुज जो है वो वर्मे रीही के अंदर शामिल है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही होगा आपका वो सेकंड ऑप्शन सही होगा। तो तहब्बुज क्या है? वर्मे रीही की एक किस्म है। ज़र्रात का नजरिया किसने दिया था? तो ज़र्रात का नजरिया दिया था दमकरात ने। ज़र्रात का नजरिया किसने दिया है? दमकरात ने दिया है। तो ज़र्रात का नजरिया किसने दिया? दमकरात ने। तो ज़र्रात का नजरिया दमकरात ने पेश किया था। उसके बाद है मोतदिल है, यानी जो मोतदिल लफ्ज है वो किससे बना हुआ है, किससे मुश्तक है, किससे निकला हुआ है? तादुल से, अदल फिल किस्मत से, दोनों से या कोई नहीं। तो जो मोतदिल है वो निकला हुआ है किससे? अदल फिल किस्मत से निकला हुआ है। मोतदिल क्या है? अदल फिल किस्मत से निकला हुआ है। तो मोतदिल मुश्तक है किससे? अदल फिल किस्मत, यानी कुदरत ने हर एक का मिजाज उसके अकॉर्डिंग एक मिजाज दे रखा है जिसको हम मिजाज मोतदिल कहते हैं, और वो मिजाज उनके अफ़ाल के लिहाज से उनके लिए होता है, इसलिए ऐसा मिजाज मिजाज मोतदिल कहलाता है। तो ये मोतदिल से मिला मिजाज क्या है? कुदरती इंसाफ, जिसको हम अदल फिल किस्मत कहते हैं। उसके बाद है आज़ाए असलिया है। तो आज़ाए असलिया में आपने पढ़ा कि आज़ाए असलिया क्या होते हैं? वो आज़ा जिनकी पैदाइश माद्दे मनविया से होती है, ऐसे आज़ा को आज़ाए असलिया कहा जाता है। और वो आज़ा जो गलीज से, खून से बनते हैं, उनको क्या कहते हैं हम? आज़ाए दमविया कहते हैं। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन सही होगा वो आपका पहला जो ऑप्शन है वो पहला ऑप्शन आपका सही होगा कि आज़ाए असलिया वो आज़ा हैं जिनकी पैदाइश माद्दे मनविया से होती है।
इसमें उन्होंने पूछा 34 क्वेश्चन, 34 क्वेश्चन जहां पर आपने नज़रियात बहुत सारे आपने पढ़े होंगे अरकान के ताल्लुक से, उसी में एक नज़रिया था आपका ज़र्रात का नज़रिया, और ये ज़र्रात का नज़रिया दिया है किसने? दमकरात ने दिया है। ज़र्रात का नज़रिया किसने दिया है? दमकरात ने दिया है। तो ये आप याद रखिएगा इसमें कि ज़र्रात का जो नज़रिया है वो दमकरात ने दिया है। ठीक है। सकीरूस है, सकीरूस दमवी मर्ज है, बलगमी मर्ज है, सफरावी मर्ज है और सौदावी मर्ज है। तो सकीरूस को मैंने जहां पर सौदावी अमराज के अंदर बताया था कि ये ट्यूमर एक तरह का है जो कि बहुत हार्ड ट्यूमर होता है और हार्डनेस हमेशा सौदा की वजह से पाई जाती है। तो चूंकि सकीरूस क्या है, एक बहुत ही हार्ड ट्यूमर है, इसको सौदावी अमराज के अंदर दाखिल किया गया है। सकीरूस क्या है? सौदावी मर्ज के अंदर शामिल है। सफरा जंजारी आपने पढ़ा होगा, सफरा गैर तबई की किस्में कौन कौन सा? स्क्रीन पे तो बिल्कुल क्लियर आ रहा है, ब्लड तो नहीं दिख रहा है। हाँ, बीच में एक बार हो गया था ब्लड, लेकिन इस टाइम तो बिल्कुल क्लियर आ रहा है। मैं जहां तक स्क्रीन देख पा रहा हूं ये बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, ब्लड बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। तो सफरा जंजारी, सफरा गैर तबई की अकसाम में मिर्रा सफरा, सफरा मुहैया, मिर्रा सफरा, सफरा मुहतरका, सफरा कुर्रासी और सफरा जंजारी। सफरा कुर्रासी और सफरा जंजारी। तो इसमें जो है सफरा कुर्रासी और सफरा जंजारी दोनों क्या है, इनका रंग गहरा सब्ज होता है और सफरा कुर्रासी का जो रंग है वो सब्ज सर, सुर, सब्ज स्याही मायल होता है और जो सफरा जंजारी है वो चूंकि जंगार या जंजार के म, म, टाइप होता है, जिसको हम कहते हैं सफरा इसकी जो सफ़ेदी है, इसकी जो सब्जी है सब्ज सफ़ेदी माइल। सफरा जंजारी की जो सब्जी है वो सब्ज सफ़ेदी माइल यानी जंगार के मुशाबे होती है, इसलिए इसको सफरा जंजारी कहा जाता है। जबकि सफरा कुर्रासी की जो सब्जी है सब्ज सुर्खी, सब्ज स्याही माइल है उसकी, और सफरा जंजारी की जो सब्जी है सब्ज सफ़ेदी माइल है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। इक्तिसाबी मनात पैदा होती है। इक्तिसाबी मनात, इक्तिसाबी मनात कहते हैं आपके एक्वायर्ड इम्यूनिटी, और एक्वायर्ड इम्यूनिटी तब पैदा होती है जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म या एंटीजन जिस्म के अंदर दाखिल होता है, उसके बाद इक्तिसाबी मनात पैदा होती है। तो इक्तिसाबी मनात पैदा होती है जरासीम के जिस्म में दाखिल होने के बाद। इक्तिसाबी मनात पैदा होती है जरासीम के जिस्म में दाखिल होने के बाद। तो ये जो आपका आंसर, आंसर जो है वो आपका फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट होगा कि इक्तिसाबी मनात जरासीम के जिस्म में दाखिल होने के बाद पैदा होती है। अखलात लतीफ़ा का काम है। आपने इससे पहले इससे पहले चूंकि यहाँ पर क्वेश्चन का डिस्कशन चल रहा है तो यहाँ पर मैं आपको इस टाइम नहीं बता पाऊंगा कि ज़र्रात का नज़रिया क्या है, इसको अलग से डिस्कस करना। नेक्स्ट जो Kulliyat की क्लास होगी आपकी, उसमें मैं आपको ज़र्रात का नज़रिया क्या है उसको मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो वहाँ पर क्या क्या है ज़र्रात के नज़रिए में, यहाँ पर सिर्फ आप चूंकि हम क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं तो सिर्फ उसी को हम डिस्कस करेंगे। बाकी जो Kulliyat की नेक्स्ट क्लास होगी उसमें मैं उस नज़रिए को डिस्कस कर दूंगा। अखलात लतीफ़ा का काम है। तो अखलात लतीफ़ा क्या है कि आपने जब अखलात की तकसीम पढ़ी होगी तो वहाँ आपने पढ़ा होगा कि अखलात की लताफ़त और कसाफ़त के एतबार से अखलात की दो किस्में हैं, एक अखलात लतीफ़ा और दूसरा अखलात कसीफ़ा। अखलात लतीफ़ा ऐसे अखलात को कहा जाता है जो रूह के साथ एतराक़ पजीर होकर तवानाई पैदा करते हैं, ऐसे अखलात को अखलात लतीफ़ा कहा जाता है। और अखलात कसीफ़ा ऐसे अखलात को कहा जाता है जो बदल मा या तहल्लुल का फ़ेल अंजाम देते हैं, ऐसे अखलात को अखलात कसीफ़ा कहा जाता है। तो अखलात लतीफ़ा का जो काम है वो तवानाई पैदा करना है। तो इसमें जो आपका आंसर सही होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा। तो ये था आपका जो आपने Kulliyat का टेस्ट दिया था उसके रिलेशन में कि ये क्वेश्चन जो आया है वो उसका आंसर क्या है, करेक्ट आंसर कौन सा है। इसमें से कुछ चीज़ें आप याद रखिएगा। जो ये क्वेश्चन है जिनका मान लो जिसके परसेंटेज अच्छे आए या जिन्होंने ज़्यादा क्वेश्चन किया, वो ये ना समझे कि मेरी तैयारी बहुत अच्छी है। क्यों? क्योंकि अभी ये एक छोटे से पार्ट का, यानी जो आपके एग्जाम में आएगा उसका वन फिफ्थ भी ये नहीं है, यानी बिल्कुल यूं समझ लीजिए आपका आपके कोर्स का सिर्फ फाइव परसेंट का ये आपका टेस्ट हुआ था। तो उसमें अगर आपके मार्क्स आए तो मैं ये कहूँगा आप लोगों से जिनके खास तौर से मार्क्स अच्छे आए उन लोगों के लिए है कि आप लोग अपनी मेहनत को इसी तरीके से जारी रखिएगा ताकि हर सब्जेक्ट की जो तैयारी है आपकी इसी तरीके से रहे। ऐसा ना हो कि सिर्फ दो सब्जेक्ट या चार दो टॉपिक या चार टॉपिक आपको दिया गया तो वो आपको याद है। तो अभी जो संडे में आपको एनाटमी का जो टेस्ट है वो सिर्फ एनाटमी के कुछ पार्ट का होगा, इससे पहले जो अदविया का हुआ वो कुछ पार्ट का हुआ होगा, कदीम इल्मुल अमराज का हुआ उसके कुछ पार्ट का हुआ। तो वो लोग जिनकी तैयारी अच्छी चल रही है, जो ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं पहले से, तो उनको क्या चाहिए कि अपनी इस स्पीड को मेंटेन रखें। दिमाग के अंदर ज़रा भी ये नहीं आना चाहिए आपको कि मेरी तैयारी बहुत अच्छी है। अगर दिमाग के अंदर ये चीज़ आ गई कि मेरी तैयारी बहुत अच्छी है तो आपके लिए ये क्या होगा, बड़ी परेशानी का सबब बनेगा। आप जो आया है जो, और जिनके मार्क्स अच्छे नहीं आए, जिनके मार्क्स अच्छे नहीं आए उनको तो बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि अब आपके पास जो टाइम बचा है सिर्फ दो महीने का टाइम बचा है। इस दो महीने में आपको तमाम सब्जेक्ट की तैयारी करना है। तो इस तरीके से अभी जो सब्जेक्ट वाइज या टॉपिक वाइज अभी चल रहा है, इसके बाद से जो टेस्ट स्टार्ट होगा हर सब्जेक्ट के कुछ कुछ क्वेश्चन लिए जाएंगे, उससे आपको उससे टेस्ट दे, देना होगा आपको, ताकि आपको एक क्वेश्चन का किस तरीके से आता है। तो जैसे जैसे आपके टेस्ट सीरीज या यूं समझो कि आपके टेस्ट बढ़ते जाएंगे, क्वेश्चन की हार्डनेस आपकी बढ़ती चली जाएगी और क्वेश्चन के टाइप्स भी बदलेंगे। उनमें से जो क्वेश्चन आपके रीजन और असर्शन वाला जो क्वेश्चन है वो भी आपसे कराया जाएगा। अभी तो आपको सिर्फ इसलिए रखा गया था ये क्वेश्चन कि आपको कितना पढ़ रहे हैं या जो पढ़ रहे हैं आप उसको गेन कर पा रहे हैं या गेन नहीं कर पा रहे हैं, उसके ताल्लुक से पेपर को थोड़ा सा हल्का बनाया गया था ताकि आप उसको कर लें, आपका लेवल पता किया जा सके। लेकिन उसमें से भी अगर आप देखें तो कुछ लोगों के जो मार्क्स हैं वो माइनस में हैं। अब आप सोच सकते हैं कि आपकी तैयारी किस लेवल की है, कैसी है, किस तरीके से आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो आपका सिलेक्शन होगा। ऐसे पढ़ाई से फिर आपका सिलेक्शन पॉसिबल नहीं होगा। उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, क्लासेस को कंसंट्रेट होकर सुनना पड़ेगा, या आप ऑफ टाइम में या अपने हिसाब से अगर आप वीडियो सुन रहे हैं उसमें तो वीडियो को कंसंट्रेट होकर सुनिए। आप कॉपी पेन लेकर बैठिए और वहां पर आप पॉइंट्स को नोट कीजिए और उस पॉइंट्स को आप याद रखिए। अगर इस तरह से नहीं करेंगे तो फिर आने वाले एग्जाम में भी आपके मार्क्स जो होंगे वो माइनस में आएंगे। इसलिए ज़रूरत किस बात की है कि आप मेहनत के साथ, अगर आप उसके लिए चाहते हैं कि मेरा सिलेक्शन एमडी में हो तो उसके लिए आपको मेहनत दरकार है और बिना मेहनत के कोई भी चीज़ नहीं मिलती है। तो ये था आपके क्वेश्चन के ताल्लुक से डिस्कशन। इंशाअल्लाह जितने टेस्ट टेस्ट होंगे उन तमाम क्वेश्चन का डिस्कशन भी किया जाएगा आपके साथ। उनमें से अगर कुछ कहीं पर कोई डाउट रहेगा तो उस डाउट को भी क्लियर किया जाएगा। बहुत सारे लोग इसमें से पूछ रहे हैं कि इसका रेफरेंस क्या है, तो नेक्स्ट में इस बात का भी ख्याल रखा जाएगा कि आपको जो रेफरेंसेस हैं वो रेफरेंसेस भी आपको बताया जाए कि इस बुक के अंदर हैं। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें अभी इसमें करेंगे। आपने चूँकि रेफरेंसेस पूछा तो मुझे पहले से ये नहीं था कि आपको रेफरेंसेस भी बताना पड़ेगा, तो ज़्यादातर चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बता दी। एक आध क्वेश्चन जिसका रेफरेंसेस उन्होंने पूछा था वो नेक्स्ट जब डिस्कशन रहेगा किसी भी सब्जेक्ट का तो उसमें इस चीज़ का भी ध्यान रखा जाएगा ताकि आपको एग्जैक्ट जो आंसर है वो दिया जा सके। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।